Hi guys and welcome back to another video of Economics on your Tips. Economics on your Tips की अगली वीडियो के अंदर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज अपन बात करने वाले हैं रोजगार और बेरोजगार की। भाई साहब कोरोना जो आया तो मैं कोरोना का सही नाम बताऊं तो मैं देखो असली नाम बताता हूं। कोरोना का जो असली नाम है ना, उसमें को तो बस जोड़ दिया गया है। असली नाम तो है इसका रोना। चाहे तेरी नौकरी जाए तू रोना, चाहे तेरा धंधा जाए तू रोना, चाहे खाने को कुछ ना मिले तू रोना। अरे ये कोरोना है, ये कोरोना। तो भाई और बहनों, कोरोना के अंदर आप सभी से गुजारिश है कि घर पे रहें, सेफ रहें, सुरक्षित रहें। और जो लोग इस वीडियो कोरोना के खत्म होने के बाद देख रहे होंगे उन सभी के लिए बहुत बहुत बधाई कि आप लोग इस महामारी से बच गए हैं, आप भी जिंदा हैं और शायद मैं भी जिंदा ही हूँगा। अगर आप देख रहे हो तो economics on your tips पे जाके एक बार चेक कर लेना कि अभी जिंदा है या निबट गया। तो भाई और बहनों चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की कहानी, एम्प्लॉयमेंट एंड अनएम्प्लॉयमेंट की कहानी, रोजगार और बेरोजगार की कहानी। तो let's get started. Before proceeding further, अगर अब तक आप लोगों ने मुझे Unacademy के ऊपर फॉलो नहीं किया है, online education को एक्सेप्ट नहीं किया है, virtual is the new reality को एक्सेप्ट नहीं किया है, तो फटाफट से Unacademy के ऊपर आए और फॉलो कर ले। और अगर आप लोगों को पढ़ाई करनी है तो भाई साहब फटाफट से Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन आप लोग ले सकते हैं। और अब तक अगर आप लोगों ने नहीं लिया है तो आप काफी धीरे हैं, मतलब बहुत देर से जग रहा है मुन्ना, फटाफट जग जा, ठीक है। तो यहां पर हम लोग क्रिएट कर रहे हैं एक no doubt army. No doubt army एक ऐसी टॉप 8000 students, 8000 students की आर्मी होगी जिनको हम लोग हैंड होल्डिंग सपोर्ट प्रोवाइड कराएंगे। यानी कि वो 12वीं के बाद जो भी करना चाहता है उसको यहीं कराया जाएगा। और इंडिया के सबसे बड़े एजुकेटर, सबसे बड़े एजुकेटर्स, एस लगा दिया मैंने, मतलब हजारों की संख्या में सबसे हर एरिया के जो बेस्ट एजुकेटर्स हैं उनके थ्रू आप लोगों को लाइव क्लासेस मिलेंगी। आप उनसे बात कर सकते हैं, उनके टेस्ट दे सकते हैं, उनके क्विजेस दे सकते हैं, वो जो टेस्ट डिजाइन करते हैं, सैंपल पेपर डिजाइन करते हैं, वो सब देख सकते हैं। स्ट्रक्चर्ड कोर्स मिलता है आपको, उनके notes मिलते हैं। और साथ साथ में अगर आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको पर्सनल मेंटरशिप और लाइव डाउट क्लियरिंग सेशन भी मिलेगा। ये सब कुछ आपका हो सकता है। आपको लेना है Unacademy subscription using code Gaurav J, G A U R A V J. जैसे ही आप ये कोड लगाते हैं आपको 10% ऑफ मिलता है और आप मेरी नो डाउट आर्मी के अंदर आते हैं। इंडिया की सबसे बड़ी नो डाउट आर्मी बनाने जा रहा हूं, या आप सभी के सपोर्ट के साथ आज आप और मैं मिलकर इंडिया के सबसे बड़े online प्लेटफॉर्म के ऊपर सबसे बड़ी आर्मी क्रिएट कर रहे हैं। तो चलिए अभी हम बात कर लेते हैं बेरोजगारी की। बेरोजगारी, रोजगार, बेरोजगार, ग्रोथ, अदर इश्यूज, मतलब इतनी सारी चीजें पढ़ने को हैं कि भाई साहब ये वो चीजें हैं ना जो कि हम 8वीं 9वीं class से पढ़े जा रहे हैं।
फ्रॉम class एट्थ ऑनवर्ड्स हम ये सारी की सारी चीजें पढ़ते जा रहे हैं और आज आप और मैं कक्षा बारहवीं के अंदर आ चुके हैं, फिर भी हमें ये पढ़ना पड़ रहा है क्योंकि ये बहुत आवश्यक है। और आप लोगों को पता है ये क्यों पढ़ना है, ताकि आप लोगों के साथ बेरोजगारी ना जाए, आप लोगों को रोजगार मिल जाए। तो चलिए पहले कुछ बेसिक टर्म्स के ऊपर बात करते हैं, उसके बाद चैप्टर के ऊपर आएंगे। सबसे पहली टर्म होती है बेटा वर्कर। वर्कर कौन है, कर्मचारी कौन है? तो worker, it refers to an individual who is engaged in some productive activity. एक ऐसा व्यक्ति जो कि किसी प्रोडक्टिव एक्टिविटी के अंदर लगा पड़ा है, लगा हुआ है, काम कर रहा है, उसको हम सीधी भाषा में क्या बोलते हैं बेटा? उसको हम बोलते हैं वर्कर। वर्करों को बेसिकली दो टाइप्स के अंदर यहां पर डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। पहला है सेल्फ एम्प्लॉयड, दूसरा है हायर्ड वर्कर। सेल्फ एम्प्लॉयड, स्वरोजगार, एक ऐसा व्यक्ति जिसने खुद का रोजगार खुद ही पैदा कर लिया। आप यूट्यूब चैनल बना लिया खुद का और खुद चला रहे हो, उसको क्या है, स्वरोजगार है। आपने खुद का रोजगार खुद ही क्रिएट कर लिया। तो it refers to the workers who are engaged in their own business और एंटरप्राइज। ऐसा व्यक्ति जो खुद का धंधा कर रहा है, खुद की एंटरप्राइज के अंदर कार्य कर रहा है। In other words, the worker to whom the worker who own and operate an enterprise is known as self employed. ऐसा व्यक्ति, ऐसा वर्कर जो कि खुद मालिक भी है और उस चीज के अंदर कार्य भी कर रहा है, उसको हम बोलते हैं सेल्फ एम्प्लॉयड, स्वरोजगार वर्कर। ठीक है, इसके बाद दूसरे प्रकार के वर्कर आते हैं बेटा, जिनको हम बोलते हैं हायर्ड वर्कर्स। हायर्ड वर्कर का तात्पर्य क्या है कि आप किसी कंपनी के साथ कनेक्टेड हैं, आप किसी और के साथ काम कर रहे हैं, आपका खुद का काम नहीं है, किसी और के साथ आप कार्य कर रहे हैं। It refers to the workers who are hired by others, ऐसे लोग जिनको किसी और ने नौकरी पे रखा हुआ है, and are paid in the form of wages और सैलरी, जिनको वेजेस या सैलरी के फॉर्मेट में पे किया जाता है, उसको हम बोलते हैं हायर्ड वर्कर। समझ में आई? देखो बात क्या है, एक है वर्कर, वर्कर के दो टाइप हो गए, एक हो गया सेल्फ एम्प्लॉयड, दूसरा हो गया हायर्ड। सेल्फ एम्प्लॉयड जो खुद कमा रहा है, खुद बना रहा है, खुद खा रहा है। हायर्ड मतलब जो खुद कमा नहीं रहा, किसी और के अंडर काम कर रहा है और चला रहा है ऑर्गेनाइजेशन को। अब समझना, जब आप किसी और के अंडर काम करते हो, जब आप एक हायर्ड वर्कर की तरह काम करते हो, तो उसके अंदर भी दो अलग-अलग टाइप के कार्य आते हैं। सबसे पहला आता है रेगुलर और दूसरा आता है कैजुअल। रेगुलर का तात्पर्य क्या हुआ? एक ऐसा व्यक्ति जो कि एक रेगुलर बेसिस के ऊपर काम कर रहा है, आपकी मंथली तनख्वाह इतनी होगी, आपको चलते रहना है, चलते रहना है, काम करते रहना है, करते रहना है। When a worker is engaged by an when a worker is engaged by an individual or an enterprise and is paid wages on regular basis. अगर आपको रेगुलर बेसिस के ऊपर पैसा मिल रहा है, आप एक ऑर्गेनाइजेशन के साथ कनेक्टेड हो, हर महीने की पहली तारीख को, पांचवी तारीख को, दसवीं तारीख को आपको पैसा मिल रहा है, उन लोगों को बोला जाता है रेगुलर वर्कर और रेगुलर सैलरीड वर्कर।
क्या बोला जाएगा मुन्ना? या तो बोलेंगे रेगुलर वर्कर या फिर रेगुलर सैलरीड वर्कर, ऐसे वर्कर जो कि रेगुलर तनख्वाह के ऊपर कार्य कर रहे हैं। अब जो रेगुलर तनख्वाह के ऊपर काम करता है ना, सब बड़ा मजेदार चीज है। इसमें क्या है कि आपको फिक्स अमाउंट ऑफ तनख्वाह मिलती है। अब यहां पर आपका ग्रोथ होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। यहां पर वही व्यक्ति ग्रो कर पाता है जो साला जिसके अंदर खुद के अंदर कीड़ा होता है ग्रो करने का। यहां पर सिर्फ वही व्यक्ति ग्रो कर पाएगा जिसके अंदर कीड़ा होगा, जिसके अंदर कीड़ा नहीं वो कुछ नहीं कर पाएगा। एग्जाम्पल हो गया teachers, office employees, manager of an organisation, etcetera etcetera. We have a lot of stuff over here. बहुत सारे लोग हैं इसके अंदर जो लोग आते हैं। भारत के अंदर करीब 15 से 17% लोग हैं जो कि इस प्रकार की नौकरियां कर रहे हैं। अब बात यह आती है कि भाई साहब अगर 15% लोग रेगुलर वर्कर के रूप में काम कर रहे हैं तो बाकी कैसे काम कर रहे हैं? बाकियों में आधे लोग होते हैं जो कि सेल्फ एम्प्लॉयड का काम कर रहे हैं, मतलब खुद का रोजगार खुद ही ढूंढ रहे हैं, और बाकी ऐसे लोग होते हैं जो कि पार्ट टाइम जॉब करने में इंटरेस्टेड होते हैं, जो कि कैजुअल वर्कर्स की कैटेगरी के अंदर आते हैं। It refers to the worker who are not employed on regular basis. They are casually employed on a job and in return they get entertained by the remuneration for the work done. तूने जितना काम किया उसका पैसा ले और घर जा। तूने एक प्रोजेक्ट में काम किया, चल पैसा ले और घर जा। ये क्या हुआ? कैजुअल वर्कर, जिसको हम पार्ट टाइम जॉब बोलते हैं। हम आप सभी, आप और मैं सभी पार्ट टाइम जॉब के बारे में जानते हैं। और भारत में कोरोना के आने से हर एक व्यक्ति को रोना तो पड़ा, साथ साथ में भारत में कोरोना के आने से जो हमारे रेगुलर वर्कर है ना, इनकी संख्या काफी ज्यादा कम होती जा रही है और कैजुअल वर्कर या फिर पार्ट टाइम जॉब्स की तनख्वाह जो काउंटिंग जो है वो काफी ज्यादा बढ़ती जा रही है। क्योंकि आप और मैं जानते हैं कि अब कोई भी नौकरी ऐसी नहीं रही जिसमें हम लग जाएं और जिंदगी भर उसी में लगे पड़े। पहले होता था ना हमारे पिताजी माताजी भाई 50 साल की, 30 साल की, 40 साल की नौकरी करके छूटे। आज व्यक्ति हर एक साल में कंपनी बदलता है, हर 2 साल में गाड़ी बदलता है, हर 4 साल में खुद को बदल डालता है भाई साहब। यही कहानी है उसकी। तो यहां पर कैजुअल वर्कर्स का मतलब जो कि पार्ट टाइम काम करते हैं, आज इस कंपनी में काम कर रहे हैं, कल दूसरी में काम करेंगे, परसों तीसरी में काम करेंगे। चलिए, तो इसके बाद हम कुछ टर्म्स के ऊपर बात करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी है, उनको समझना। सबसे पहली चीज आती है बेटा आपकी जॉबलेस ग्रोथ। पिछले साल का जो सेशन 1920 की बात कर रहा हूं, मतलब 2021 से पहले का सेशन 1920 के अंदर एक एग्जाम के अंदर एक क्वेश्चन आया था, जॉबलेस ग्रोथ समझाइए। बड़ा सिंपल सी चीज है, जॉबलेस ग्रोथ। मैं हमेशा कहता हूं कि जो शब्द होता है ना भाई साहब, बड़ी ताकत होती है शब्दों के अंदर। शब्द है ना पूरा खेल बदल सकते हैं, पूरा गेम बदल सकते हैं, इस बात को ध्यान रखना। जॉबलेस ग्रोथ ऐसी ग्रोथ जिसमें जॉब्स नहीं है।
ऐसी growth which does not had any job. मतलब आप जीडीपी तो बढ़ा रहे हो पर नौकरियाँ नहीं बढ़ा रहे हो। तो जॉबलेस ग्रोथ का मतलब क्या होता है? Refers to situation where GDP of an economy grows faster than the employment opportunities. एक ऐसी जगह, एक ऐसी सिचुएशन जहां भारत का जो जीडीपी है ना वो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी से ज्यादा तेज भागता है। बेटा जीडीपी बताइए क्या होता है, बताना जरा जीडीपी क्या होता है। हाँ कोनी की मारूंगा तूने ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट बोला था, मैंने जीडीपी क्या होता है पूछा, जीडीपी का फुल फॉर्म नहीं पूछा था, नहीं है ना। हाँ, हम ऐसे व्यक्ति, सर होता है ना जीडीपी, वो ही सर वो ही तो होता है जीडीपी। तो जीडीपी का मतलब होता है कि फाइनल गुड जो है उनका वैल्यू क्या है पूरे साल में बनने वाले। In India economy is experiencing GDP growth more through technology than the employment of labour. Bharat के अंदर हमें जो जीडीपी दिख रही है, जो बढ़ती हुई जीडीपी दिख रही है, उसका रीजन क्या है? उसका रीजन ये है कि हम टेक्नोलॉजिकली बहुत ज्यादा एफिशिएंट होने वाले हैं। आप लोग देख रहे होंगे धीरे धीरे हर जगह से आदमी गायब हो रहा है, धीरे धीरे आदमी हर जगह से गायब हो रहा है। पहले भाई साहब टॉप एंगल शॉट लेना होता तो एक व्यक्ति हेलीकॉप्टर में बैठा चला रहा है और एक व्यक्ति यूं कैमरा पकड़ के बैठा हुआ है। अब क्या है, दोनों की नौकरियां गई। अब एक बंदा बोले तू नीचे की भी शूटिंग कर, ऊपर की चलना है, ड्रोन लेकर आ, ऊपर से शॉट ले लेंगे, काम खत्म हो जाएगा। क्या हुआ, लोगों की नौकरियां चली गई। पहले लोग खाने के लिए शेफ रखते थे, शेफ के थ्रू खाना बनता था, भाई रईस जो थे शेफ रखते थे। जो गरीब व्यक्ति होता था वो बाहर से खाना बनाता था, किसी की पत्नी खाना बना रही है, किसी की माता जी खाना बना रही है, किसी की सिस्टर खाना बना रही है। आज क्या आता जा रहा है, आज से दो साल बाद क्या होगा, पैक्ड फूड का जमाना आ जा रहा है। कौन बनाएगा, कौन बाजार से सब्जी लाएगा, उसको काटेगा, धोएगा, उबालेगा, पकाएगा, मसाला डालेगा, मिर्ची डालेगा, रोटी बनाएगा, आटा गूंदेगा, कौन करेगा ये काम? जा रेडी टू ईट का एक पैकेट उठा के ला, बस जा रेडी टू ईट का एक पैकेट उठा के ला, ओवन में डाल, माइक्रोवेव में डाल, 10 सेकंड 20 सेकंड 30 सेकंड में खाना बन के तैयार हो गया। ये क्या है, धीरे धीरे लोगों भूल रहे हैं, इंसान गायब हो रहा है ऑटोमेशन की वजह से। जॉबलेस ग्रोथ भारत के अंदर बहुत स्पीड में ग्रो होती जा रही है। आगे देखो, कैजुअलाइजेशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट। अभी मैंने इस बात को समझा दिया कि भारत के अंदर जैसे ही कोरोना आया, एम्प्लॉयमेंट का कैजुअलाइजेशन बढ़ गया। मतलब कि लोग अब रेगुलर वर्कर को छोड़कर कैजुअल वर्क करने में ज्यादा इंटरेस्टेड हो रहे हैं। इसके दो रीजन है। पहली चीज तो बाउंडेशन नहीं, दूसरी चीज पैसा अच्छा मिलता है। पहली चीज बाउंडेशन नहीं, दूसरी चीज पैसा अच्छा मिलता है। लोग क्या हमारे यहाँ थोड़े से समझदारी की कमी हो जाती है कभी कभी। ध्यान से सुनना मेरी बात को, इंपॉर्टेंट चीज है, थोड़ा सा बुरा लगे पर बुरा मत मानना। हम लोग क्या सोचते हैं, मैं पूरे महीने काम कर रहा हूं, बीस हजार की तनख्वाह मिल रही है, मैं को एक प्रोजेक्ट मिला, उस प्रोजेक्ट में मैंने दो दिन काम किया, साला पांच हजार रुपया मिल गया, दस दिन आठ दिन में मैं कमा सकता हूं बीस हजार रुपये। बहुत सारे लोग हैं जो इस बात को मानते हैं, अरे यार छोड़ हटा रेगुलर, तू तो पार्ट टाइम कर ले। पर वो ये नहीं समझते जिस समय तुझे काम नहीं मिलेगा, तेरा रेगुलर वाला व्यक्ति जो तेरे को, जो कंपनी के अंदर तू रेगुलरली काम कर रहा है, वो तुझे उस समय की पैसे देती है जब तुझे काम नहीं मिलता। ठीक है, तो ये छोटी छोटी चीजें हैं जिनको हर एक एस्पेक्ट को समझना बहुत जरूरी होता है। तो कैजुअलाइजेशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट मतलब कि हम लोग जो हैं वो हायर कैजुअलाइजेशन के ऊपर, कैजुअल एम्प्लॉयमेंट के ऊपर जा रहे हैं, रेगुलर के ऊपर नहीं जा रहे हैं। Casualisation refers to situation when the percentage of casually hired workers in the total workforce tends to rise over time, कि ये बढ़ता जा रहा है, कैजुअलाइजेशन के अंदर लोग जो हैं ज्यादा जा रहे हैं। Even the skilled workers of urban areas are struggle for a regular job due to massive unemployment in our country. जो लोग समझदार हैं, पढ़े लिखे हैं, वो भी भाई साहब लगे पड़े हैं, ऐसी नौकरियां कर रहे हैं। मुझे आज से याद है, आज से एक से डेढ़ साल पहले मैंने एक टेलीकॉलिंग की जॉब निकाली थी। दो लोगों के लिए मैंने टेलीकॉलिंग की जॉब निकाली थी कि मुझे कॉल्स करवाने। ठीक है भाई साहब, अखबार में छोटा सा इश्तिहार डाला मैंने, तनख्वाह उसमें डाली पाँच हजार रुपये। भाई साहब आज मैं खड़ा हूँ कैमरे के सामने, इस कैमरे की कसम खा के कहता हूँ, मेरे पास ऐसे ऐसे लोग आए जिनको देखकर मुझे ऐसा लग गया कि भाई मैं बहुत किस्मत वाला हूँ कि मैं यहाँ बैठा हूँ और मैं पैसे कमा रहा हूँ। कुछ पीएचडी होल्डर्स तक थे जो कि आगे, हाँ सर हम इस वाली नौकरी को करेंगे। मैंने कहा सर पाँच हजार रुपये तनख्वाह है बस। बोले कोई बात नहीं सर हम तो करेंगे। मैंने गुरुदेव मैं आपको नहीं रख सकता, सॉरी। एक ऐसा व्यक्ति आया जो आरएस की तैयारी कर रहा था, I was shocked. मैंने सर आप क्यों आए हो? बोले सर पैसे कमाने। अरे मैंने कहा चार हजार पांच हजार रुपए में आप क्या कमा लोगे? पर ठीक है, लोग करना चाह रहे हैं, लोग इच्छुक है इस चीज में, समझ में आ गया। Unemployment reduces the bargaining power of the workers whereas it increasing the bargaining power of the employers. इसे बहुत इंपॉर्टेंट चीज यहां पर लिखी हुई है, जब बेरोजगारी होती है तो आपकी बार्गेनिंग पावर खत्म हो जाती है, रोजगार पाने वालों की, रोजगार देने वालों की बार्गेनिंग पावर बढ़ जाती है। यानी कि मैं पांच हजार में ही देना चाहता हूं, मैं छह हजार नहीं दे रहा, आना है तो आ, नहीं आना तो बहुत बैठे तेरे जैसे। ये क्या हुआ, मेरी यानी एम्प्लॉयर की बार्गेनिंग पावर बूस्टअप मार गई और जो नौकरी पाने आया वो बोला साहब ठीक है दे दो। क्या हुआ, उसकी बार्गेनिंग पावर रिड्यूस हो गई। समझ में आ गया बेटा? तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जिसको आपको समझना, जानना, पहचानना बहुत ज्यादा जरूरी है। कल अपन इसके बारे में बात करेंगे और इससे भी रिलेटेड और भी चीजें हैं जिसके बारे में अपने को डिस्कस करना है। आप लोगों के लिए एक बहुत बढ़िया चीज मैं यहां पर लेके आऊं, जो भी बच्चे अभी बारहवीं के बारहवीं के अंदर हैं और बारहवीं के बाद ca करना चाहते हैं, बेटा आप लोगों के लिए आपको सिंगल ट्वेल्थ का सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है। आप डायरेक्टली Unacademy पर आके कॉम्बो सब्सक्रिप्शन परचेस कर सकते हैं, जिसके अंदर class twelfth, ca foundation, ca intermediate और इलेवेंथ, ये सारी की सारी चीजें आपको एक सिंगल सब्सक्रिप्शन में मिल जाएगी, एक अमाउंट, उसके बाद कुछ नहीं। इस पूरे का अगर मैं अमाउंट कैलकुलेट करूं तो आपके हिसाब से ये अमाउंट करीब साढ़े चार लाख रुपए जाता है, जिसको हम लोगों ने, क्योंकि हम इतने मैसिव स्केल पे काम कर रहे हैं, रिड्यूस कर दिया है सिर्फ और सिर्फ एक साल का छब्बीस हजार रुपए, यानी कि टू थाउजेंड रुपीज पर मंथ के आप अंदर आपको twelfth CA foundation, CA intermediate और class इलेवेंथ के अप्रोक्सीमेटली टोटल अगर मैं जोड़ूं तो करीब पांच हजार फैकल्टीज आप लोगों को देखने को मिलेंगी और उनके सारी लाइव क्लासेस आप लोगों के लिए free हो जाएंगी। आप अगर दो साल का लेना चाहते हैं कि एक साल बारहवीं, एक साल फाउंडेशन और इंटरमीडिएट, तो आप दो साल का ले सकते हैं, उसमें कॉस्ट और कम हो जाएगी, एक हजार पांच सौ।
सौ रुपए की कॉस्ट के अंदर पर मंथ आप लोगों को ये फैसिलिटी मिल जाती है। आपको कोड इस्तेमाल करना है GAURAV Jain, जैसे ही इस्तेमाल करोगे बेटा आप नो डाउट आर्मी के अंदर आ जाओगे। नो डाउट आर्मी मैंने बता दिया है नो डाउट आर्मी क्या होती है। इस कोड से आपको टेन परसेंट ऑफ भी मिलेगा। ये आप सभी के लिए फैसिलिटी है। ये जो प्राइस है ये जल्दी बूस्टअप मारेगा क्योंकि ये अभी ट्रेंड के अंदर है। आप लोगों से मिलते हैं अगली class के साथ बेटा, जल्दी से ले लेना क्योंकि ये प्राइस बढ़ जाएगा और आज नहीं तो कल। You need to stick to an online institution. और मैं ये एक सीधी सी बात कहता हूं, online जाके अगर आप लोग सिर्फ ऐसी चीज के लिए पैसा दे दे जहां आप रिकॉर्डेड वर्जन देखें या जहां टीचर से जवाब पाने के लिए आपको लाइन में लगना पड़े, तो आपका पैसा देना व्यर्थ है, कोई फर्क नहीं पड़ता भले एक रुपया भी दिया हो। या आप लोगों को हजारों टीचर मिलते हैं जो कि हर एक बच्चे के ऊपर ध्यान भी दे सकते हैं, क्योंकि टीचर्स बहुत सारे अवेलेबल हैं, लाइव क्लासें चलती हैं, आप class के अंदर डायरेक्टली डाउट पूछ सकते हैं, आपके क्विज होते हैं, आपको पीडीएफ मिलती है और ना जाने हजारों तरीके की चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर मिलती हैं। जिन लोगों को डेमो देखना है आप डेमो देख सकते हैं, Unacademy का ऐप जाइए और GAURAV Jain का कोड लगाकर आप free के अंदर डेमो देख सकते हैं। आपसे मिलेंगे भाई लोगों अगली class के साथ। Till then guys keep on watching, good night, bye bye, नमस्कार।